जहिन दोस्तों आप सब एक अश्वागत है आपके अपने इस योटूब चैनल स्टड़ी अपने लिए पे आज हम लोग एडियम्स पढ़ेंगे जो की SSC CGL 2024 में आपसे पूछा गया था जिसका एक्जाम आपका 9 सेटमबर से आपका 26 सेटमबर तक एक्जाम चला है जै कि 36 से इंग्लिस के उससे मैंने इडियम्स का कुशिण चाटके आप लोग को करवा रहा हूं तो वन पाइवन लोग करते हैं पहला कुशिण है तू है बिगर फिश तू फ्राई इसमें आप लोग भी मेरे साथ करने का कोशिश करिएगा तो आप देख लिगा कि इतना सही हो रहा आपके पास बहुत बड़ा मचली है जिसको फ्राई करना है तो यह काम कैसा होगा तो आप्षन फरस्ट है इसका सही हो जाएगा तो यह तिन नहीं है तो पहला होना पड़ेगा तो आप इसमें थोड़ा कंफ्यूज हो जाएंगे पर कंफ्यूज नहीं होना है अगर किसी का पैट टूट गया तमझा उसे बुड़ लग विश करता है जल्दी ठीक हो जाओ ये उस टाइप का तो इसका मतलब विश्यमन गुड़ लग विफॉर परफॉरमेंस ठीक है तो इसका मेनिग निकलता है ठीक है अगला वर्ड है तो इस्टील फ्रम शॉप यानि शॉप से कोई चीज को चुराना क्या होगा इसका मतलब यानि 5 फिंगर डिसकाउंट ठीक है आपको पांचों उं पुर सेंटेंस पढ़ने का जरुबत नहीं है आपको फिक यही देखे अट हर विट्स टेक है एंड टेक है अट हर विट्स एंड क्या होगा इसका मतलब इसका मतलब होता है कि so worded confused और annoyed that she does not know what to the next यहीं क्या आगे होने वाला है उसके बारे में उसको पता भी नहीं है फिर भी यह कर रहे है तो आप्शन नमबर 3 इसका हो जाएगा चेक है चलिए आगे बढ़े वीडियो को रोकिए खुद को खुद सॉल्व करें कुशिश अगला बाड़ है on the ball on the ball क्या होगा इसका मतलब होता अगर आप बाल पे है तो unaware नहीं है कोई भी तरह का चेंज़ और डेवलोप्मेंट्स टिक है और lazy to react to them यह हो जागा इसका option no.3 unaware of any changes or development and lazy to react to them अगला बड़े यहाँ पर question no.3 नहीं नहीं sorry इसका यह नहीं होना चाहिए इसका होगा aware of any मतलब आप बाल पे है ठीकिए आपके पास बाल है तो आप aware होना चाहिए नहीं आप aware होना चाहिए aware of any changes or development quick to react देम अगर बाल आपके पास है तो आपको react कि कितना करन होगा बहुत जल्दी करना पड़ेगा क्यों क्यों कि आपके आपके पास से कब कोई बाल चीन ले आपसे तो यह होगा ठीक है यह पांच को हो जाएगा आपसे चौथा नमबर ठीक है अगला देखिए six number six number में क्या है इसमें एडियम आपको डालना है ठीक है आपके आपके मैं वैदर को देखके कैसा हो गया हूं ठीक है to accept the job offer or continue freelancing both options have their advantage ठीक है आपके पास दोनों तरह का advantages ठीक है तो मत आपके है on the fence ठीक है अगला वाद यहां पर bite the bullet ठीक है bite the bullet क्या होगा इसका मतलब होता है यहां पर face a difficulty situation without courage ठीक है आप बहुत जादा difficulty situation को face कर रहे है courage के साथ ठीक है बहुत ही मतलब करेज के साथ मतलब कर सकते है कर सकते है courage से अगला वर्ड यहां पर care a hang ठीक है eight number है care a hang इसका मतलब होता है showing no interest ठीक है आपका कोई interest ना होना care a hang मतलब आप कोई भी तरह का interest में नहीं दिखा रहे है अगला वर्ड हीट the nail on the head ठीक है मतलब जो नाकून होता है ठीक है उंगली में जो नाकून होता है उसको आप बार बार आपने सर पे ठोक रहे है ठीक है hit the nail on the head तो इसका मतलब क्या होता है इसका मतलब होता है they have accurately identified or explaining something चेक है option no.4 यह होता है इसका मतलब कि they have accurately identified हो रहे है explain कर रहे है कोई चीज़ को भी होता है hit the nail on the head ठीक है यह तो नहीं उसका देखिया पहला they hit a nail with hammer ठीक है अब nail को hammer से hit कर रहे है they are explaining a headage headage को explain कर रहे है नहीं experience कर रहे है headage को नहीं अगर आपको सर्दर्द हो रहा है तो आप nail hit कर रहे है they are earth sentence about a decision ठीक है यह चीज़ होता है अगला यहां पर question no.10 tried very hard ठीक है बहुत ज्यादा बहुत कोशिश करना tried very hard ठीक है इसका मतलब होता है moved heaven and earth ठीक है मतलब आकाश पाताल एक कर देना यह यह बहुत ज्यादा कोशिश करना ठीक है बहुत हद से ज्यादा प्रयाश करना tried very hard अगला है to read between the lines ठीक है मतलब दो line जो है ठीक है पहला line है दूसरा line के बीच में फी वह पढ़ रहा है तो मतलब वो कैसा पढ़ाई कर रहा है ठीक है to understand more than what the word suggest मतलब जो उसमें लिखा उससे और ज्यादा समझ्य कुशिश कर रहा है ठीक है यह होता to read differently to read aloud to public to underline some word नहीं इसका मतलब यही होता है कि अगर आप line के बीच में भी पढ़ रहे हो ना मतलब आप बहुत जादा कहरा ही में पढ़ रहे हो ठीक है बहुत जादा समझ्य कुशिश कर रहे ही होता है to understand more than what the word suggest अगला है jump the gun ठीक है jump the gun मतलब होता है to do something too soon and quickly अगर आप gun आपके उपर तोब दिया जाए ठीक गन आपकी सरपे है तो आप क्या करोगे बहुत जल्दी actions लोगे ना to do something too soon and too quickly तो भही होता है jump the gun ठीक है अगला है deem a dozen deem a dozen का मतलब क्या होता है इसका मतलब होता है something common and not special deem a dozen मतलब जो बहुत ही है आम बात है बहुत ही common बात है तो इसमें special रही है deem a dozen something common and not special अगला है nobody fools 14 नमबर में आपको बोला गया है nobody fools बतलब बतलब नॉट easily deceived जिसको easily हराया नहीं जा सकता not easily deceived जड़ ले अगला बढ़ यहां पर 15 में यहां पर डालना है fill in the blanks में आपको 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 पुछा गया था the new not publisher decided to withdraw a book from the market no one was interested in the book as the argument presented there वो under the rose था ठीक है 15 का under the rose था नहीं था high and mighty था नहीं था ठीक है वो कैसा था beside the mark था out of the wood था तो beside the mark था ठीक है कैसा होता है uncomfortable situation होता है तो idiom जो होता है वो basically हम ही लोग पर apply होता है तो आप लोग idiom को खुद पर apply करके देखिए क्या लगता है तो यह फिश अगर पानी से बाहर है तो situation कैसा होगा uncomfortable होगा तो इसका मतलब ही होता है uncomfortable अगरा है आनद personally believe in the motto when life gives you lemons जब life तुम्हें lemons देती है तो make lemonade क्या होगा इसका मतलब बताइए 17 का तो इसका मतलब होता है enjoy the most when the season is favorable नहीं nourish health नहीं इसका मतलब होता है make the best out of difficult situation मतलब जो भी difficult situation उसमें भी अपना best देना make the best out of difficult situation वह होता है when life gives you lemons जब आपको जिन्दगी आपको lemon दे रही है तो make lemonade which is a bad patch काफी जी हो जाता है bad patch मतलब means एक ऐसा समय ठीक है हाँ यह हो जाएका 4 number एक ऐसा समय जिसमें जो person ने बहुत ज़्यादा trouble difficulty का सामना करते person who takes a difficult punch नहीं इसका वह हो फो नंबर means एक ऐसा समय ए person of time a period of time sorry a period of time when a person faces lot of trouble means एक ऐसा समय जहाँ पे person को बहुत ज्यादा कठना है यह को सामना करना पड़ता है bad patch अगला है turn the deep ear to यानि आप अन्सुना कर देना कोई चीच को मतलब आप डीफ यानि बहरा और कान मतलब अन्सुना कर देना तो यह इसका मतलब निकलता है उससे related कौन है देखिए ठीक है 19 का यानि disregard कर देना किसी चीच को ठीक है रिबुक मतलब तो इसका मतलब डाटना होता है ठीक है तो यह होता है disregard कर देना turn the deep ear मतलब अन्सुना करना यानि किसी को disregard कर देना वह चीच से होता है अगला है यहाँ यहाँ पर 20 number all his friends admired him because he was a straight shooter ठीक है जितना भी friend ने उसका प्रसंसे किया क्यों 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 वह बहुत ज्यादा अच्छा straight shooter था straight shooter मतलब क्या excellent shooter था नहीं complicated and confusing person था यह तो एकदम मेल ही नहीं खा रहा है ठीक है यह throughly upright straight forward person ठीक है throughly upright straight forward person यह होता है इसका idioms का मतलब क्यों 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 करेगा यह वह थोड़ी upright straight forward person ने सिधा से भी बात करता उस टाइप का अगला word है यहाँ पर my uncle lives in new york so i only see him once in a blue moon यह आपको काफी repeated question से once in a blue moon काफी बार आया हुआ once in a blue moon means not very often ठीक है 21 नंबर का not very often जो मतलब कभी कभार होता है ठीक है once in a blue moon अगला word है through thick and thin ठीक है through thick and thin यानि पतला हो या मोटा हो कैसा भी condition वो चीज़ है यहाँ पर through thick and thin यानि जो भी condition हो कैसा भी condition हो कैसा भी difficulty हो चाहे पतला हो मोटा हो पतला चादर हो मोटा चादर हो मुझे करना है तो करना है वो चीज होता है under all condition no matter how challenging or difficulty यहनी option number 2 अगला वड़िया पर 23 का keep the wolf from the door यहनी wolf यहनी भीडिया भीडिया को अपना दर्वाजा उसे दूर रखना keep the wolf from the door क्या होगा इसका मतलब इसका मतलब होता है avoid starvation अंदिखा करना avoid करना keep the wolf from the door avoid starvation अब आएंगे 24 नंबर पर pulled a long face अनि pulled a long face आप समझेए अगर कोई person है ठीक उसका face काफी फैल गया है मतलब इन दसने मतलब फैला लिया गुस्सा हो गया या फिर उदास हो जाता है उस टाइप का ठीक है 24 आपका भी अगले to bring to light 25 नंबर तो bring to light यानि कोई चीज को disclose कर देना ठीक तो bring to light यानि अन्धेरा है वहाँ पर आपने light जला दिया और जो चीज मतलब सब च्छिपा हुआ था उसको सबके सामने लिया आनि इन डिस्क्लोस कर देना रहा से उचागर कर देना वो चीज निकलता है इसका मतलब अगला है cut corner अगर आप corner से चारो तरफ काट होगे तो क्या होगा cut corner मतलब 26 का cut corner to do something in a inexpensive and easy way तेक है मालब कोई चीज ऐसा मालब clear a space नहीं complete a work नहीं find a suitable place नहीं cut corner मतलब do something मैंस ऐसा चीज करना in a inexpensive way and easy way तेक है जो expensive नहीं हो तेक है माल कम खर्च में हो जाया और बहुत ही आसानी सो जाया चीज होता है अगला easy does it 27 अब easy does it इसका मतलब होता है use to tell someone to do something slowly and carefully तेक है मतलब easy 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 चीज है आराम से करो ठेक है वह सब चीज होता है use to tell someone to do something slowly and carefully and option number four अगला वर यहां पर आता है I thought मैंने सोचा कि sadhana would always stick by me but when I got into trouble जब मैं उसे परिशानी में देखता हूं she turned out to be ठीक है वह कैसे behave करती है out to be open secret ठीक है white elephant white elephant होता है काफी महेंगा और useless मतलब जिसमें काफी जब्दा पैसा लगा दिये है वह कोई खाम का नहीं है उस tag का fair weather print तो यहां पर यह निकलता है कि अच्छे समय के साथ ही और दुख के समय में गायब होता है fair weather print अगला है Penelops wiele चेह कहे समय मतलब होता है difficult task नहीं से करेट आए इसका मतलब होता है Panelops मतलप में यह नहीं होना चाहिए यह पन होना चेहिए थिक है pan elaire vet wave बगी को देखना है पर यह आद है कि Penel of Sweeps मतलब क्या होता है इसका मतलब होता है एक ऐसा टास्क जो खतम ही नहीं होता है बहुत लंबा समय एक endless task होता है चीक है Penel of Sweeps यह आपका 26 सेतमबर का थर्ड सिफ्ट में आता है यह कुशिशिप अगला है Creature of Habit Creature of Habit क्या होगा इसका मतलब 30 का बताईए Creature of Habit इसका मतलब होता है One who does same thing in the same way Creature of Habit मतलब वह प्रकृति का ऐसा ऐसा चीज़ उसका habit ही same है तो मतलब एक ऐसा चीज की same तरीका से हमेशा करता है One who does same thing in the same way अगला Hit the roof 31 का Hit the roof इसका मतलब तो बहुत ज्यादा angry हो जाना गुस्सा हो जाना Hit the roof अगर मान किसे कि आप इसे का roof है ठीक है उसमें आप hit कर देते हो कैसा पुलाडी से गुस्सा हो जाना Hit the roof तो become very angry अगला Start from scratch कहां से आपको start करना scratch से Start from the scratch क्या हो इसका मतलब Start from the scratch में scratch होता है scratch यह coupon code होता है वहां से आप लोगों को देखना है या फिर phone अगरा में प्याच करता है कि scratch करिये वही होता है scratch से करना अगर आप scratch से कुछे start करना यानि बहुत जादा स्टार्टिंग से करना to start or clear something from very beginning ठीक है 32 का आपका C number 33 हो जाता है to do well ठीक है wishing you luck to do well क्या होगा 33 का बताई है इसका मतलब होता है break a luck अभी यह question repeat हो गया break a luck यानि किसे यह good luck wish करना देखिए wishing you luck to do well good luck wish करना यानि break a luck ठीक है repeat हो गया question आपका अगला है यहां पे hand-packed husband क्या होगा इसका idiom hand-packed husband का इसका idiom जो होता है oppressed husband ठीक है oppressed husband 35 आते है at a low eb 35 नंबर है at a low eb इसका मतलब होता है in a depressed और weak state ठीक है low eb मतलब होता है कि बहुत जाए depressed और weak state पे होना at a low eb अगले off and on अगर आप कुई चीज को बंद कर रहे हो चालू कर रहे हो चालू कर रहे हो idiom का वापस idiom को जिया off and on यानि now and then यानि irregular भी होता है यहां पर वह भी सही होता अगला है left out in the cold अगर आप किसी को बर्फ में यानि ठंडा के समय में छोड़ दे रहे हो बाहर तो मतलब क्या कर रहे हो आप उसे ignore कर रहे हो तो भी ignore अगला है break the ice break the ice का क्या मतलब होता है break the ice का मतलब होता है to say or to do something that makes people feel more relaxed especially at the beginning of a meeting party nervousness before a performance break the ice मतलब nervousness before a performance यह तो नहीं होगा ill-filled carried by a person over a period of time यह भी नहीं होगा respect for a performance achievement यह भी नहीं होगा तो इसका correct तो यह भी नहीं है पर according to options सबसे जादा मतलब अगा setting जो बैठ रहा वो यहीं बैठ रहा है to say or do something rate makes people feel more relaxed especially at the beginning of a meeting party अगला word यहां पर this year इस साल को पहले यह देख लिख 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 अब हमनों काएंगे 40 नंबर पर off and on आगया वहीचीज off and on regularly नहीं 40 का periodically यह होगा चीक है जो मतलब उस periodically period आप स्कूल से देख लिख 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 अगला वड़ी आपर ए ताइम मंट मैं अनेक्स पेसा को जाता है तो इसका जरुद पड़ जाता है वो चीज समझ सकता है कि बारष हुआ बार आगया यह तो अगला है कॉला कॉला स्पेड ए स्पेड बोलना क्या हो यह मतलब इसका मतलब होता है शाही चीज़ बोलना और कुछ तो नहीं बोलेंगे न तो यह साही चीज़ बोलना है अगला वर्ड़ गेफ्ट आप देगाब कैसे याद करें यह समझे गेफ्ट आप देगाब यानि गबबर को गबर कैसा बोलता कितने आदमी थे साबा कैसा लगता सुनने में काफी अच्छा लगता है न यहीं बोलने का कला होना ए टालेंट फॉर स्पीकिंग अगला इसका मतलब होता है पहला स्पीच फॉर्स्ट स्पीच चेक है मेड इन स्पीच मतलब पहला स्पीच अगला बढ़ें यहाप 45 आफ्टर मन्त को समय के बाद आफ्टर मन्त अफ डेडिकेशन अन इफ़र्ट आइ फानिली कंप्लीटिट द अ माराथन बहुती समय के बाद मैं इसका बैट रहा है यहाँ पर बैट मैसल्फ ऑन दा पैट चलिए आगे बढ़ते हैं 46 46 given by somebody who is directly involved and therefore like to be accurate given by somebody given by somebody who is directly involved and therefore likely to be accurate state from the horse mouth सीधा गोड़े के मुह सही सँनना तस्थ गोड़ा होता न है जैसे मैं बताऊं तो जो परसंट है पॉलिटॐल धिक है पैस नहीं ले टेंद कुछ भी हो रहा था मेटिंग हो रहा ता पार्टि हो रहा था है वहां पर गोड़ा के सामने ही अंट नहीं प Certified चोल८ के इसालागा थे चलुब से या फिर आदमी था उस आदमी सह unterstützen मैंने दाइट पूछ लिया उसके माउस से पता चला तो वह ही वह होता है given by somebody who is directly involved and therefore likely to be accurate and is fed from the horse mouth अगला बड़े treated her with contempt ठीक उसको treat करना कैसा? contempt जैसा treat करना ठीक इसका मतलब होता turned up their nose at her अगला बड़े let the dust settle let the dust settle करना, let the dust settle and to wait for a situation to become clear or certain ठीक है? मिन सही समय का इंतजार करना चाहां पर सारा situation जो हो clear हो जाया, certain हो जाया, excess हो जाया अगला बड़े दर टीप आइसबर्ग ठीक है? आइसबर्ग का जो tip होता है उसका idiom क्या होगा? the tip of the iceberg इसका मतलब होता है कि small noticeable part आइसबर्ग का जो tip होता है वो क्या होता है? काफी छोटा होता है, last होगा नहीं छोटा होगा, noticeable part होगा, a noticeable part of a problem ठीक है? the total size of which is really much greater जो इसका total size जो होगा, वो क्या होगा? काफी बड़ा होता है ठीक है? आइसबर्ग को होता है ने काफी बड़ा पर उसका जो ऊपर अला part हो काफी छोटा होता है और noticeable भी होता है ठीक अगर वहाँ से किर जाएंगे तो problem भी हो जाएंग तो बहुत चीज होता है अब यहाँ पे 50 keeps her card close to the chest यानि आप अगर जुगा खेल रहे हो यानि मतलब बतने cards playing card अगर आप वह card खेल लो तास के पत्ते खेल रहे हो और उसको आप अपने chest पे रख लिए हो यानि छुपा रहे हो card को छुपाना क्या होगा इसका मतलब keep her plans and thoughts means अपना plan अपना thought अपना विचार को छुपा के रखना और इसका एक opposite भी बनता है कि कि अगर अपना card आप सामने दिखा दे रहे हो किसी को तो मतलब आप बहुत ज्यादा honest हो इमानदार हो ठीक है उस type को यह निकलता है high and dry high and dry मतलब होता helpless कुब यहाँ पर EDM cook to your goals 52 मतलब है cook to your goals इसका मतलब होता है to interfere with disrupt or ruin something for someone ठीक है और कोई चीज को बरबात कर देना किसी और के लिए भाई चीज़ा to interfere with disrupt or ruin something for someone अगला on cloud 9 53 on cloud 9 इसका मतलब होता है being very delighted a bitter a bitter क्या होगा इसका मतलब दो और और है क्या होगा a bitter pill क्या होगा bitter pill मतलब facing a distressing situation को face करना 55 last है fell flat with 55 का fell flat with मतलब कोई effect नहींदा had no effect on ठीक है the entire speech of the revivalist ठीक है revivalist fell flat with the crowd that was present यह में कोई effect ही नहींदाल of sky speech का had no effect on इसका answer भी यहाँ नीचे दिया हुए आप देख सकते हैं ठीक है तेसी के साथ यह वीडियो idioms वाला complete होता है 55 आपने signo का वीडियो नहीं देखा आप signo वाला भी देख लिए वह भी आपको इसी चैनल पर पढ़ा होगा idioms वेगरा ठीक है one word chsl का भी मैंने 55 करवाया है तो आप भी सारा देख सकते हैं वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए अपने दोस्तों के शायद भी शेयर करें और बाई बाई मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर करें अनल